Welcome to Vishal Jihuli. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे infinite series के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम का प्रूफ, जो कि हम लोग सबसे पहले थ्योरम को अपने भाषा में समझेंगे, फिर हम लोग देखेंगे कि इसका प्रूफ हम लोग कैसे करेंगे। थ्योरम हमें दिया हुआ है कि अगर m हमारा कोई पॉजिटिव नंबर दिया गया है और हमें दो series दी गई है, सबसे पहला जो series है वो है हमारा u one plus u two plus u three plus, ये हमारा इन्फिनिटी तक पहला series है। फिर हमें दूसरा जो series दिया गया है u m plus one plus u m plus two, ऐसा हमें दूसरा series दिया गया है जो कि इन्फिनिटी तक है। तो हमें बताना है कि अगर एक series converge करेगा, यानी कि ये पहला series अगर कन्वर्जेंट होगा तो दूसरा भी कन्वर्जेंट होगा, अगर पहला डाइवर्जेंट होगा तो दूसरा भी डाइवर्जेंट होगा, और अगर पहला oscillatory होगा यानी कि ओसिलेट करेगा तो दूसरा series भी क्या होगा, oscillatory होगा, यानी कि ओसिलेट्स करेगा। दूसरे शब्दों में हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि if a finite number of terms from a given series is omitted और added then the converge then convergency, divergency और oscillatory nature of series is not affected. कहने का मतलब कि अगर कोई series हमें दिया गया है, अगर उसमें कुछ finite number of terms add कर दे या फिर उसमें से हटा दे तो वो series अगर पहले से कन्वर्जेंट था तो बाद में भी कन्वर्जेंट ही रहेगा, अगर वो पहले से डाइवर्जेंट था तो बाद में भी डाइवर्जेंट रहेगा, और अगर पहले से वो series oscillatory था तो बाद में भी oscillatory रहेगा, मतलब उसके नेचर में कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। चलिए हम लोग देखते हैं इसका प्रूफ कैसे हम लोग इसका प्रूफ करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि BSc maths में हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है प्रूफ, और प्रूफ पे ही आपको नंबर मिलते हैं। क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, ज़्यादातर थ्योरम पूछे जाते हैं आपके यूनिवर्सिटी के एग्जाम में। चलिए सबसे पहले मान लेंगे एस एन बराबर सबसे पहला जो series दिया हुआ था u one plus u two plus u three, जो हमारा इन्फिनिटी तक था, तो हम लोग मान लेंगे एस एन बराबर जो हमारा आएगा इन्फिनिटी तक जो series था उसको हम लोग एन तक ही सीमित अभी रख रहे हैं, तो एस एन बराबर हम लोग मान ले रहे हैं u one plus u two plus u three u n तक। फिर हम लोग दूसरा series जो दिया हुआ था उसको मान ले रहे हैं T N, T N equals to जो T M plus one, T M plus one, T M plus two, ये कहाँ तक जा रहा है, तो यू एम प्लस एन तक। तो हम देख रहे हैं कि ये जो series हमें दिया हुआ था यू एम प्लस एन तक, हम लोग चाहे तो इसको ऐसे लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे यू एम प्लस वन से स्टार्ट है, यू एम प्लस एन तक तो गया है, लेकिन यू एम प्लस वन से स्टार्ट है। तो बाकी इसमें जो पहले का series था u one plus u two plus u three u m तक, अगर हम इसमें ऐड कर दें, अगर हम यहाँ पे ऐड कर दें u one plus u two plus, ये हम यू एम तक ऐड कर दें, हम क्या देखेंगे कि ये पूरा हमें यू एम प्लस एन तक का series एक बन जाएगा। तो हम वही काम किए, यहाँ पे ऐड कर दिए, तो यहाँ पे हमें क्या होगा, एक हमें series बन गया। अब हम देख रहे हैं कि अगर इस सबको ऐड कर रहे हैं U M plus one, U M तक ऐड कर रहे हैं, तो यू एम तक हमको सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम किसी को दो रुपया दे रहे हैं तो फिर उसको लेना भी तो पड़ेगा। तो वही काम हम यहाँ पे किए हैं, यू एम, यू वन से लेके यू एम को सब्ट्रैक्ट कर दिए हैं। तो अब हम लोग देख रहे हैं कि इसको तो हम लोग बोलेंगे एस एम प्लस एन, एस एम प्लस एन बोलेंगे। देखिए कैसे बोलेंगे ये आप यहाँ से अभी समझिएगा। यहाँ पे हम देखेंगे कि इसको ये जो पूरा हमें series दिया हुआ था, सबसे पहला जो एस एन एस एन हमें दिया हुआ था, इसमें आप देखेंगे तो एस एन का वैल्यू क्या है, यू एन तक है। तो यहाँ पे अगर हमें यू एम प्लस एन तक वैल्यू दिया हुआ है तो इसको हम बोलेंगे एस एम प्लस एन बोलेंगे। फिर वैसे ही अगर हमें यहाँ पे यू एम दिया, यू एम तक दिया हुआ है तो इसको बोलेंगे एस एम। तो हम क्या कर रहे हैं, टी एन को हम ऐसे लिख सकते हैं S M plus N minus S M. अब हम लोग देख रहे हैं कि एस एम क्या है, एक कोई फिक्स्ड पॉजिटिव नंबर है, फिक्स्ड नंबर है क्योंकि एम क्या है हमारा कांस्टेंट है। एम अगर हमारा कांस्टेंट है तो एस एम कोई फिक्स्ड नंबर है। ऐसा नहीं कि एस एम पूरा फाइन है, इनफाइनाइट सेट है या फिर इनफाइन इनफाइनाइट तक हमारा series है, ऐसा कुछ नहीं है। एस एम हमारा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि हम जानते हैं अगर पहला हम सबसे पहले रखेंगे कि मान लीजिए limit n tend to infinity S M का value S M plus N का वैल्यू फाइनाइट है, यानी कि मान ले रहे हैं कि जो एस एम series दिया हुआ था वो कन्वर्जेंट है। तो अगर हमारा ये कन्वर्जेंट होगा मतलब इसका वैल्यू क्या होगा, फाइनाइट होगा। तो अगर हम इसका वैल्यू फाइनाइट मान के चल रहे हैं तो इसका मतलब क्या होगा, limit n tend to infinity अगर टी एन का वैल्यू हम लोग यहाँ पे चेक करें तो हम हम लोगों का जो टी एन के जगह पर क्या रखेंगे, तो S M plus N minus S N रखेंगे। तो limit n tend to infinity S M plus N minus S N यहाँ पे रख रहे हैं। तो इसका मतलब क्या होगा कि लिमिट को हम अलग अलग कर देंगे, यहाँ पे दोनों लिमिट माइनस में है, दोनों को अलग अलग कर देंगे तो ये आ जाएगा limit n tend to infinity S M plus N minus limit n tend to infinity S N. हम क्या देख रहे हैं कि एस एम प्लस एन क्या है, हमारा कांस्टेंट series है, मतलब कुछ फिक्स्ड नंबर तक series है, और हमें दिया हुआ है, शुरू में ही दिया हुआ है कि ये कन्वर्जेंट है, मतलब ये इसका जो वैल्यू आएगा वो फाइनाइट आएगा। ठीक वैसे ही इसका जो वैल्यू यहाँ पे भी एम कांस्टेंट है तो इसका भी वैल्यू फाइनाइट आएगा। तो फाइनाइट नंबर में से फाइनाइट नंबर को अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो भी कोई फाइनाइट नंबर ही आएगा। जैसे मान लीजिए मैंने बोल दिया एक फाइनाइट नंबर फाइव है, दूसरा टू है, फाइव में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमेशा थ्री आएगा, जो कि हमारा एक फाइनाइट नंबर होगा। तो ये चीज़ आपको समझने की यहाँ पे ज़रूरत है। चलिए तो अब हम लोग देख लिए कि ये अगर फाइनाइट है, मतलब ये जो series था वो कन्वर्जेंट था, तो जो हमारा टी एन था, टी एन का जो series आएगा वो भी कन्वर्जेंट होगा। अब हम लोग देखेंगे कि अगर पहला series डाइवर्जेंट होगा तो क्या होगा। देखिए अगर पहला series डाइवर्जेंट होगा इसका मतलब क्या होगा कि limit n tend to infinity जो एस एम प्लस एन आएगा उसका या तो वैल्यू प्लस इन्फिनिटी आएगा या फिर माइनस इन्फिनिटी आएगा। तो हम यहाँ से अगर देखेंगे limit n tend to infinity T N का वैल्यू निकाल के देखेंगे तो उसका वैल्यू कितना आएगा, तो टी एन के जगह पर सबसे पहले एस एम प्लस एन में से एस एन को सब्ट्रैक्ट करके ये हम लोग यहाँ पे टी एन का वैल्यू लिख दिए। तो अब हम देख रहे हैं कि इस दोनों लिमिट को अलग अलग कर लेंगे तो आ जाएगा limit n tend to infinity S M plus N minus limit n tend to infinity S M. तो हम देख रहे हैं कि ये पहला, ये जो हमारा series क्या दिया हुआ है, अभी हमें series दिया हुआ है यहाँ पे डाइवर्जेंट। तो अगर ये series डाइवर्जेंट है इसका मतलब इसका जो वैल्यू आएगा limit n tend to infinity S M plus N का जो वैल्यू आएगा वो हमें या तो प्लस इन्फिनिटी आएगा या फिर माइनस इन्फिनिटी। ठीक वैसे ही ये भी series एस एम का ही है तो इसका भी वैल्यू या तो प्लस इन्फिनिटी आएगा या फिर माइनस इन्फिनिटी।
और हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे जब इस सब का वैल्यू जो हमारा प्लस इन्फिनिटी या फिर माइनस इन्फिनिटी आ रहा है तो हम जानते हैं इन्फिनिटी में से हम कि, कुछ कि, किसी भी नंबर को सब्ट्रैक्ट कर लें या फिर किसी भी नंबर को ऐड कर लें तो हमारा इन्फिनिटी ही आता है। तो अगर प्लस इन्फिनिटी दोनों का वैल्यू आ रहा होगा तो प्लस इन्फिनिटी ही आएगा, अगर माइनस इन्फिनिटी आ रहा होगा तो दोनों का वैल्यू माइनस इन्फिनिटी ही आएगा। एक चीज़ आप जान जान जाइएगा कि जो इन्फिनिटी होता है उसका कोई फिक्स वैल्यू नहीं होता है। इन्फिनिटी मतलब जिसको हम नहीं जानते हैं, जिसके बारे में कोई जानते ही नहीं कितना बड़ा नंबर है या फिर कितना ज़्यादा छोटा नंबर है, उसको इन्फिनिटी बोलते हैं। तो उसमें सब्ट्रैक्ट ऐड का कुछ कॉन्सेप्ट ही नहीं लगता है। तो इसीलिए इसका जो वैल्यू आएगा या तो आएगा प्लस इन्फिनिटी या फिर माइनस इन्फिनिटी। ठीक वैसे ही अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर हमारा सीरीज oscillatory होगा तो क्या होगा। अगर हमारा सीरीज oscillatory होगा, एस एन पहला जो सीरीज अगर oscillatory होगा तो इसका मतलब क्या होगा कि limit n tend to infinity जो एस एम प्लस एन का वैल्यू आएगा वो हमारा कोई फिक्स्ड नंबर नहीं आएगा, कोई फाइनाइट नंबर नहीं आएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं, एक फाइनाइट वैल्यू नहीं आएगा, मतलब दो तीन फाइनाइट वैल्यू ऐसे आ जाएगा। तो अगर यहाँ पे एक फाइनाइट वैल्यू कोई नहीं आएगा तो इसका मतलब क्या होगा कि अगर हम लोग यहाँ पे limit n tend to infinity T n का वैल्यू चेक करें तो हम यहाँ पे देखेंगे टी एन के जगह पर S m plus n minus S n रखेंगे, तो यहाँ पे limit n tend to infinity S m S m plus n minus limit n tend to infinity S n. तो यहाँ पे देखेंगे इसका वैल्यू फिक्स नहीं आएगा, कोई एक वैल्यू फिक्स नहीं आएगा, इसका भी वैल्यू कोई एक फिक्स नहीं आएगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि इस दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे दोनों के वैल्यू को, तो वो भी कोई फिक्स वैल्यू नहीं रहेगा, कभी ना कभी मतलब दो वैल्यू आ रहा है तो दो ही वैल्यू आएगा। इसका मतलब क्या होगा कि ये भी हमारा फिक्स नहीं रहेगा, यानी कि limit n tend to infinity T m का वैल्यू फिक्स नहीं रहेगा, मतलब दो नंबर आएगा। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि ये सीरीज भी oscillatory हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या क्या अभी देखे हैं, सबसे पहले हम लोग देखे हैं कि अगर हमारा पहला सीरीज कन्वर्जेंट है तो दूसरा सीरीज जो टी एम दिया हुआ था वो भी कन्वर्जेंट होगा। अगर हमें पहला सीरीज डाइवर्जेंट है, यहाँ पे डाइवर्जेंट है, तो दूसरा सीरीज भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। और अगर हमें दिया हुआ है कि पहला सीरीज हमारा oscillatory है तो इसका मतलब क्या होगा कि दूसरा सीरीज भी हमारा oscillatory होगा। तो ये हमने देख लिया इस थ्योरम का प्रूफ। एक चीज़ आपको शायद हो सकता है समझ में ना आया होगा कि हम लोग यहाँ पे कौन सा कौन सा नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट किए। तो यहाँ पे आप देखेंगे हम लोग यहाँ पे एक सीरीज में से दूसरे सीरीज को ऐड और सब्ट्रैक्ट किए हैं। एक सीरीज में से उसी नंबर को, मतलब एक जो बड़ा सा सीरीज दिया हुआ था उसमें से छोटे से सीरीज को ऐड या सब्ट्रैक्ट किए हैं, यहाँ पे हम लोग सब्ट्रैक्ट किए हैं। ठीक वैसे ही यहाँ पे भी आप देखेंगे तो हमने जो एस एम प्लस एन जो बड़ा सीरीज दिया हुआ था उसमें से हम लोग एस एम को सब्ट्रैक्ट किए हैं, मतलब एक बड़ा सीरीज में से कुछ हम लोग टर्म्स को सब्ट्रैक्ट कर दिए हैं। ठीक वैसे ही यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे भी आपको सेम वही कॉन्सेप्ट मिलेगा कि हम लोग जो बड़ा सीरीज दिया हुआ था उसमें से छोटे, उसी में के छोटे सीरीज को सब्ट्रैक्ट किया। ऐसा नहीं कि बाहर से हम लोग कोई सीरीज लाए हैं, तो यहाँ पे हम लोग देखें कि जो भी सीरीज हमें दिया हुआ था उसमें से अगर कोई टर्म को सब्ट्रैक्ट कर दिए या फिर ऐड कर दिए, आप चाहे तो यहाँ पे ऐड करने का भी कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं, सेम वही आंसर आएगा। तो अगर हम लोग कोई सीरीज में से छोटा सा, उसी में से छोटा सा टर्म को ऐड कर दिए या फिर सब्ट्रैक्ट कर दिए तो जो हमारा नया सीरीज आएगा वो भी उसी नेचर का होगा, यानी कि पहला कन्वर्जेंट तो दूसरा भी कन्वर्जेंट, अगर पहले से सीरीज डाइवर्जेंट दिया हुआ था तो दूसरा भी डाइवर्जेंट ही आएगा, और अगर पहले से सीरीज oscillatory दिया हुआ था तो नया सीरीज भी oscillatory आएगा। चलिए, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।